आज का जो हमारा चर्चा का विषय है वो है हमारा बारहवीं कक्षा का चौथा अध्याय रिप्रोडक्टिव हेल्थ, जनन स्वास्थ्य। उसमें भी आज हम भाग दो के अंतर्गत पढ़ेंगे जनसंख्या स्थायीकरण और जन्म नियंत्रण के बारे में। इससे पहले हमने देखा कि जनसंख्या क्या होती है, क्या क्या किस वजह से जनसंख्या जो है बढ़ी है। आज हम बात करेंगे जनसंख्या स्थायीकरण क्या है और कैसे हमारी बढ़ती हुई जनसंख्या को हम नियंत्रित कर सकते हैं। सो, यदि हम बात करें विश्व स्तर पर जनसंख्या के बढ़ोतरी की, तो आइए देखते हैं विश्व की जनसंख्या के बारे में बात हो रही है बच्चों। ये क्या हो रही है? विश्व की जनसंख्या। इसमें हम बात करें तो 1900 में हम बात करें तो ये थी हमारी दो बिलियन, ठीक है, विश्व की है तो दो बिलियन तो होगी। फिर हम आ जाते हैं 2000 के अंदर। 2000 में हम बात करें तो ये बढ़कर हो गई 6 बिलियन, राइट। और 2011 में इसकी कंडीशन क्या रही? 2011 में ये हो गई 7.2 बिलियन, 7.2 बिलियन। तो देख रहे हो बढ़ोतरी। अब अपन बात करते हैं हमारे भारत देश की, ठीक है। इन इंडिया, भारत जनसंख्या की बात करें, भारत जनसंख्या। अब भारत जनसंख्या में क्या हुआ, इन्होंने बोला कि जो हमारे अंग्रेजों का समय था उसमें तो हम हमारी जनसंख्या का कुछ नहीं पता हमें, ना हम कुछ कर पाए, लेकिन जब हमारा देश आजाद हुआ उसके बाद की हम जनसंख्या बता देते हैं। तो 1947 में, 1947 में हम बात करें तो ये जनसंख्या थी हमारी 350 मिलियन, ठीक है, 50 मिलियन। 2000 में हम बात करें तो ये बढ़कर कितनी हो गई? ये बढ़कर हो गई भाई हमारी 1000 मिलियन। कितनी हो गई? 1000 मिलियन, यानी कि हम इसको एक बिलियन। और यदि अपन 2011 की बात करें हमारी इंडिया की पॉपुलेशन की, तो भाई ये हो गई 1200 मिलियन, या हम कहें 1.2 बिलियन। अब देख लो तुम कहां कंडीशन पे हो। इतनी सारी फैसिलिटीज प्रोवाइड होने के बाद भी हम अपनी जनसंख्या में बहुत ही कम नियंत्रण कर पाए हैं। देखा जा रहा है 350 मिलियन से ए one point one, one billion, फिर 1.2 बिलियन। तो देखो ये इतने से गैप में कितनी ज्यादा जनसंख्या बढ़ी है, राइट। तो क्या कहते हैं, आ जाओ। पिछले कुछ दशकों में लोगों के जीवन स्तर में महत्वपूर्ण रूप से सुधार हुआ है।
सन 1900 ईस्वी में पूरे विश्व की जनसंख्या लगभग कितनी रही? दो अरब यानी कि 2000 मिलियन, ठीक है। सन 2000 में तेजी से बढ़कर 6 अरब तक पहुंच गई और 2011 में तो भैया ये 7.2 अरब हो गई, राइट। हमारी जनसंख्या मतलब हमारे भारत देश की जनसंख्या की बात करें तो 350 मिलियन यानी कि 35 करोड़ थी। फिर 2000 में ये कहां पर पहुंच गई? 1 बिलियन पर, और 2011 में कहां पहुंच गई? 1200 मिलियन पर। क्या हुआ? इसका मतलब है कि आज दुनिया का हर छठा व्यक्ति, दुनिया का हर छठा व्यक्ति कौन है? इंडियन है, भारतीय है। इस सब का कारण संभवतः क्या होगा? अब खुद ही सोचो ना कि यदि जनसंख्या रेगुलर बढ़ रही है, दैट मीन्स हम बोल रहे हैं कि मृत्यु दर में कमी आई होगी, है ना। मतलब रीजन यदि मैं फाइंड आउट करूं तो मैं क्या कह रही हूं कि मृत्यु दर में जो है गिरावट आने की वजह से जनसंख्या में तेजी से वृद्धि हुई है, इसमें कोई दो राय नहीं है। अब हम क्या बात करें मृत्यु दर में भी किसमें, एक तो हम कह रहे हैं मातृ मृत्यु दर में कमी आई है, फिर हम बोल रहे हैं शिशु मृत्यु दर में कमी आई है, और हम फिर बोल रहे हैं कि ऐसी आयु के लोग जो कि जनन योग्य हों, ठीक है, जो जनन करने में आ, हम बोल सकते हैं जो जनन करने के लिए हो, ऐसी आयु वर्ग के लोग भी किसमें रखे गए हैं, इस श्रेणी में रखे गए हैं। यानी कि मातृ मृत्यु दर, शिशु मृत्यु दर की कमी के साथ साथ जनन आयु के लोगों में क्या हुआ, जनन आयु के लोगों की जो मृत्यु दर थी उसमें गिरावट आई है, ठीक है। तीन कैटेगरीज हमने बात करी, मातृ मृत्यु दर, शिशु मृत्यु दर एंड ऐसी लोग, ऐसी आयु के लोग जो जनन के लिए रिस्पॉन्सिबल हो, राइट। हालांकि हमने अपने जनन एवं बाल स्वास्थ्य सेवाओं में इस जनसंख्या वृद्धि की दर में कमी तो की है, मतलब जो चेंजेस आए हैं उसकी वजह से हमारी कमी तो हुई है, लेकिन यह कमी कैसी है, नाम मात्र, इतनी सी कमी है। और 2000 की जनगणना के अनुसार देखो इंपॉर्टेंट, ये जो आंकड़े हैं ना बच्चों आपकी जो बुक में दिए हुए हैं, ये इंपॉर्टेंट आंकड़े हैं, यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है, ओके। तो 2001 ईस्वी जनगणना के अनुसार हम बात करें तो 2% यानी कि हम बात करेंगे एक प्रति एक हजार व्यक्ति में 20 व्यक्ति प्रति वर्ष थी।
एक हजार प्रति में 20 व्यक्ति प्रतिवर्ष हमने 2001 की जनगणना अनुसार ये पता लगाया। नाउ यद्यपि इस वृद्धि दर से हमारी जनसंख्या तेजी से ही बढ़ रही है, ये तो बिल्कुल सही बात है। इस प्रकार की चेतावनीपूर्ण वृद्धि की दर से मूलभूत आवश्यकताओं का नितांत अभाव हो सकता है। बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट बात है। क्या बात है कि यार जैसे जैसे मतलब जैसे जैसे हम पॉपुलेशन बढ़ाएंगे, ठीक है, वैसे वैसे क्या होगा, जो हमारे बेसिक नीड्स हैं, रोटी कपड़ा मकान, इनके लिए हमें प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेगी। क्यों? क्योंकि खींचातानी होगी, बहुत सारे लोग होते हैं। अब जैसे बहुत सारे लोग हैं तो हम क्या कहेंगे कि डेफिनेटली बेसिक नीड्स में वहां पर प्रॉब्लम क्रिएट होगी ही होगी। तो इसलिए आवश्यक था कि इस प्रकार की जनसंख्या वृद्धि पर काबू रखने के लिए हमें कुछ ना कुछ चीजें ढूंढनी पड़ेगी। और वो चीजें क्या हुई? यूज ऑफ कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स। हमने क्या किया, हम क्या करेंगे कि भाई इस प्रकार की समस्या को निपटने के लिए एक महत्वपूर्ण उपाय ये भी था कि लघु परिवार को बढ़ावा देने हेतु गर्भ निरोधक उपाय यानी कि कॉन्ट्रासेप्टिव जो उपाय थे या मेथड्स थे उनका यूज किया जाना चाहिए। इससे बात क्या हुआ कि जब हम थोड़े समय पहले पर जाएं, है ना, तो हम बोलते थे हम दो हमारे दो, राइट। लेकिन धीरे धीरे लोगों की मेंटालिटी में चेंज आया, उनको लगा कि बेसिक नीड्स में प्रॉब्लम क्रिएट होगी, ठीक है, हर चीज़ का अभाव हो रहा है, तो अब जो नारा लगता है वो क्या लगता है, हम दो हमारा एक, राइट। तो क्या बोला, एक खुशहाल जोड़े के साथ दो बच्चों का परिवार, हम दो हमारा दो नारा काफी प्रसिद्ध रहा। बहुत सारे जोड़ों ने विशेष रूप से शहरों में क्या बोला, हम दो हमारा एक का नारा भी अपनाया। और इसके अलावा जो वैधानिक आयु है हमारे विवाह की, वो क्या हुई, जो बॉय हैं उनके लिए 21 और जो गर्ल्स हैं उसके लिए 18 रखी गई थी, तो ये भी एक कारगर था। इसके अलावा हम क्या करेंगे कि इस समस्या से निपटने के लिए या लघु परिवार के लिए जोड़ों को प्रोत्साहित किया जाना चाहिए था। एक आदर्श गर्भ निरोधक, यदि हम एक आइडियल कॉन्ट्रासेप्टिव की बात करें तो क्या-क्या उसके फीचर्स होने चाहिए, मतलब क्या-क्या इसमें क्वालिटीज होनी चाहिए, राइट। तो हम बोलेंगे एक तो यदि हम बात करें कोई भी कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड को यूज करने के लिए, या हम पिल्स के बारे में बात करें या हम कॉन्डोम के बारे में बात करें, तो ऐसा नहीं होना कि बहुत दूर दराज क्षेत्रों में हमें जाना पड़े। हम चाहते हैं कि जो भी कॉन्ट्रासेप्टिव चीजें हैं वो हमें इजी अवेलेबल हो। तो क्या बोला, प्रयोगकर्ता के हितों की रक्षा करने वाला आसानी से उपलब्ध हो, है ना, आसानी से उपलब्ध हो यानी इजी अवेलेबल हो। प्रभावी तथा जिसका कोई भी, अब कोई भी आप पिल्स यूज कर रहे हो, देखो हार्मोन बेसिस पे हो सकती है, विदाउट हार्मोन बेसिस भी हो सकती है, तो डेफिनेटली वो आप जब उसको लोगे तो कुछ ना कुछ तो प्रॉब्लम हो सकती है। तो जो भी चीजें हम यूज कर रहे हैं उसका असर जो है, मतलब बुरा असर ना हो, और हो भी तो बहुत कम मात्रा में। तो क्या बोला, प्रभावी जिसका कोई अनुषंगी प्रभाव या दुष्प्रभाव ना हो, और हो भी तो कैसा हो, कम से कम।
राइट। ये उपयोगकर्ता की कामेच्छा, प्रेरणा व मैथुन से बाधक ना हो, मतलब इंटरकोर्स करते समय कोई प्रॉब्लम ना आए, और जो डिजायर्स है, सेक्स डिजायर्स है, उसमें भी कोई प्रॉब्लम ना हो, ना आए, ऐसी हमारी कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स होने चाहिए। प्रचलित गर्भ निरोधक साधनों को निम्न समूह में विभाजित किया गया है। अब देखो, हम बात कर रहे हैं कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स की, ये अच्छे से याद कर लेंगे। कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स की हम यदि बात करें तो we have main four methods, ठीक है। हमारे पास बेसिकली चार मेथड्स हैं। कौन कौन से? पहले तो एक काम कर देते हैं अपन, गर्भ निरोध उपाय, ठीक है, चार तरीके के हैं। पहला हम बोल रहे हैं प्राकृतिक या फिर हम बोले नेचुरल मेथड। दूसरा हम बोलते हैं अवरोधक या फिर बैरियर मेथड। थर्ड हम बात करें तो हम बोलेंगे रासायनिक या फिर केमिकल मेथड्स। और लास्ट वन हम बहुत बोलें जो सबसे कारगर मेथड है सर जी, इसमें हम कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स में सबसे ज्यादा कारगर जो साबित होता है वो होता है हमारा शल्य क्रिया, यानी कि सर्जिकल मेथड, सर्जिकल मेथड। तो ये मेन चार मेथड्स हैं जिसको हम एज ए कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स की श्रेणी में रखते हैं। अब हम बात करेंगे यदि प्राकृतिक नेचुरल मेथड्स जो हैं बच्चों उसमें क्या-क्या आता है। देखो इसको अलग कलर से लिखे अपन, अपन व्हाइट कलर से लिख लेते हैं, ठीक है। इसमें सबसे पहला मेथड आएगा वो आएगा हमारा विड्रॉल या coitus interruptus method, withdrawal method या फिर इन, कॉइटस इंटरप्टस मेथड। दूसरे मेथड की बात करें तो रिदम मेथड, और लास्ट मेथड की बात करें तो हम बोल सकते हैं लैक्टेशन या लैक्टेशनल एमिनोरिया।
राइट। ये तीन मेथड्स किसमें आते हैं? नेचुरल मेथड में। इसकी हिंदी अपन वहां पर अभी मैं डिक्टेट करा दूंगी। बैरियर मेथड की बात करें, बैरियर मेथड की बात करें तो इसके अंदर बच्चों बेसिकली कॉन्डोम्स आते हैं। कॉन्डोम्स को भी दो तरीके से डिवाइड किया गया है, मेल एंड फीमेल कॉन्डोम। और इसके अलावा फीमेल्स में हम तीन चीजें और देख सकते हैं। क्या देख सकते हैं? हम देख सकते हैं cervical caps, diaphragm, diaphragm and last one is vaults. ठीक है, ये तीन जो हैं हमारे बैरियर मेथड्स में हैं। फिर हम बात करें केमिकल मेथड्स की, केमिकल मेथड की बात करें तो इसमें हम बेसिकली जो पिल्स होती हैं उसकी बात, जो गोलियां पर लेते हैं, गर्भ निरोधक गोलियां जो आपने बहुत सुनी है, सहेली, माला डी, ठीक है। फिर हम बात करें कि कुछ इंट्रा यूट्राइन डिवाइसेस होती हैं, ठीक है। फिर हम बात करें कुछ इम्प्लांट्स भी होते हैं, और इसके अलावा हम बात करें तो कुछ इंजेक्शन या टीकों के रूप में भी दिया जाता है, ठीक है। केमिकल मेथड्स में पिल्स पढ़ेंगे, आईयूडीज पढ़ेंगे, इम्प्लांट जिसको अंतरोप कहते हैं और इंजेक्शन जिसको टीका के रूप में हम जानते हैं। फिर अपन शल्य क्रिया के बारे में पढ़ें तो शल्य क्रिया में बेसिकली दो मेथड्स हैं। शल्य क्रिया में बेसिकली दो मेथड्स हैं। एक होती है ट्यूबेक्टोमी जो फीमेल्स में होती है और वासेक्टोमी जो किसमें होती है, मेल्स में होती है। तो ये बेसिकली चार मेथड जो है बच्चों तुम मेरे साथ में पढ़ने वाले हो अभी, ठीक है, जिसमें आज अपन पढ़ेंगे प्राकृतिक मेथड सबसे पहले, फिर नेक्स्ट पार्ट में अपन बाकी के मेथड्स पढ़ेंगे। तो आज हम देखेंगे नेचुरल मेथड्स में क्या-क्या होता है। आ जाओ, तो प्राकृतिक और परंपरागत यहां लिख देती हूं मैं एक बार और। ये हो गया नेचुरल मेथड, ठीक है। रोध में हम बोल रहे हैं बैरियर या अवरोध वाला मेथड, अंतरोप, पिल्स, इंजेक्शन, अंतरोप, ये आएंगे केमिकल मेथड। हिंदी आ गई ना सबकी। और जो शल्य क्रिया में आएगा ये आएगा हमारा surgical method, surgical method. Now now we have प्राकृतिक विधियां या नेचुरल मेथड्स क्या हैं, जिसमें हमने बोला तीन मेथड्स हैं। तो तीन मेथड्स की हम बात करेंगे अभी। कैसे?
नेचुरल मेथड में सबसे पहले हम बात करें विड्रॉल मेथड, विड्रॉल मेथड या फिर कॉइटस इंटरप्टस। हिंदी में यदि हम बात करें, एक तो हो गया हमारा ये तो रिदम मेथड हो गया, ये रहा, ठीक है, बाह्य स्खलन, ठीक है, इसको हम बोलते हैं बाह्य स्खलन, ठीक है। दूसरे मेथड की हम बात करें तो रिदम मेथड, रिदम मेथड यानी कि आवधिक संयम, आवधिक संयम। और यदि हम तीसरे मेथड की बात करें लैक्टेशनल, लैक्टेशनल एमिनेरिया, जिसको हम हिंदी में कहते हैं स्तनपान अनार्तव, ठीक है, स्तनपान अनार्तव, ठीक है, अनार्तव, राइट। अब हम बात करेंगे सबसे पहले बाह्य स्खलन की, यानी कि विड्रॉल मेथड की। देखो विड्रॉल मेथड का क्या मतलब है, हम जब नेचुरल मेथड्स की बात करते हैं तो बेसिकली क्या बात करते हैं कि हमें किसमें, किससे बचाना है कि जो वीर्य है, राइट, और जो ओवरी है, ओवम है, ठीक है, ओवम है और स्पर्म है, इसके फ्यूजन को हमें रोकना है, ठीक है, हमें इसके फ्यूजन को रोकना है किसके द्वारा, प्राकृतिक उपाय के द्वारा। क्या हो सकता है कि जब मेल, जब मेल इंटरकोर्स कर रहा होता है तो उसको अपनी शारीरिक क्रियाओं को कंट्रोल करना होता है। प्राकृतिक मेथड क्या है, अपनी शारीरिक क्रियाओं के आधार पर कंट्रोल करना, ये प्राकृतिक मेथड का आधार है। दूसरी बात है, क्या करना चाहते हैं हम इन प्राकृतिक मेथड से कि जो स्पर्म और ओवम है उनका फ्यूजन ना हो। दूसरी बात, ये तो रहा इनका बेसिस। अब बाह्य स्खलन में हम कर रहे हैं कि जब इंटरकोर्स कर रहा होता है मेल तो वो अपना जो वीर्य सेचन है यानी कि जो इजैक्यूलेशन है वो कहाँ करेगा, outside of the vagina, right. मैंने क्या बोला, जो वीर्य सेचन की प्रक्रिया है, या फिर हम कहें कि जो इजैकुलेशन है वो कहाँ होगा? बाहर होगा। किससे? जो फीमेल ऑर्गन होगा, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होगा, क्या होगा? वजाइना होगी। तो हम कह सकते हैं जो हमारी मादा जनन अंग है उसके बाहर यदि वीर्य का सेचन कराता है पुरुष, तो उस मेथड को हम कहते हैं विड्रॉल मेथड या फिर coitus interruptus. Is that clear? आज हम देख लेते हैं। क्लियर? अब हम देखेंगे दूसरा मेथड जिसमें हम बोल रहे हैं रिदम मेथड। देखो रिदम मेथड का क्या मतलब है? आपको पता है कि जो फीमेल्स होती हैं उसमें one two twenty one days बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं मेंस्ट्रुअल साइकिल के लिए, ठीक है, यानी कि मासिक चक्र के आधार पर। अब पहले वाले मेथड में जो मेल होता है उससे अपनी शारीरिक क्रियाओं का पता होता है और उस आधार पर वो नियंत्रित होता है। जो हमारा रिदम मेथड है उसमें फीमेल ध्यान रखेगी मासिक चक्र के आधार पर। कैसे भाई? एक से पांच दिन तक, ठीक है, एक से पांच दिन तक तो हम कहते हैं बहुत ज्यादा ब्लीडिंग होती है, ठीक है। फिर छह से दस दिन के बीच में, ठीक है, छह से दस दिन के बीच में या छह से नौ दिन बोल लो, ज्यादा बेटर रहेगा। छह से नौ दिन के बीच में कोई परेशानी नहीं है। कोई परेशानी नहीं कि किसी को ब्लीडिंग ज्यादा होती है, किसी को कम होती है, या फिर हम कहते हैं कि एंडिंग मोमेंट पे आ जाता है। दस से सत्रह दिन ये जो है बच्चों, ये है हमारा डेडलाइन। डेडलाइन क्यों बोला मैंने अभी बताती हूँ। या हम बोल सकते हैं रेड जोन। क्यों बोला मैंने ऐसा? ऐसा मैंने क्यों बोला? ये मैंने इसलिए बोला क्योंकि दस से सत्रह दिन यदि तुमने इंटरकोर्स कर लिया, मतलब एक महिला और एक पुरुष के मध्य दस से सत्रहवां दिन, कौन सा मासिक चक्र का, दस से सत्रह दिन में यदि इंटरकोर्स हो जाता है तो यहां पर, यहां पर जो है गर्भधारण के चांसेस बढ़ जाते हैं। क्यों? क्योंकि आपको पता है फोर्टीन डेज पे कौन सा टाइम होता है? ओव्यूलेशन पीरियड। क्या होता है? ओव्यूलेशन पीरियड होता है। और यदि इसके मध्य में इंटरकोर्स हो जाए तो गर्भधारण के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो महिला क्या करेगी प्राकृतिक विधि में कि ये दस से सत्रह दिन इंटरकोर्स के लिए अवॉइड करेगी, राइट। दस से सत्रह दिन इंटरकोर्स नहीं करना चाहेगी। तो यहां पर हम अना-, अनवांछित या अनावश्यक गर्भधारण से बच सकते हैं, कोई दिक्कत ना। चलो अब थर्ड मेथड हम पढ़ें। थर्ड मेथड, मेथड में हम देख रहे हैं कि लैक्टेशनल लैक्टेशनल एमीनोरिया। अब इसमें क्या होता है, देखो आपने सुना है ना कि जैसे कुछ जो पेरेंट्स होते हैं उनमें बच्चों के बीच में एक साल, है ना, सवा साल इतना अंतर होता है, ठीक है। ऐसा क्यों हो जाता है? क्योंकि उन्हें पता नहीं होता। वो सोचते हैं कि छह महीने तक तो हम स्तनपान कराएंगे तो उसके बाद इजीली क्या होगा, बेबी नहीं होगा। अब आप ये सोचोगे कि मैम ये आप क्या कहना चाह रहे हो, अब सुनो क्या कहेंगे हम। Lactational amenorrhoea basically six month duration की होती है। छह महीने तक हम क्या कराते हैं, बच्चे को स्तनपान कराते हैं। स्तनपान के कारण क्या होता है, प्रोलैक्टिन, प्रोलैक्टिन, प्रो, प्रोलैक्टिन जो होता है ये क्या होता है, सर्वाधिक मात्रा में होता है, मतलब इसकी रे जो कॉन्सेंट्रेशन होती है वो हायर होती है। ये प्रोलैक्टिन जब हायर होता है तो ये एल एस एच और एफ एस एच यानी कि luteinizing stimulating hormone and follicle stimulating hormone, क्या होता है ये आपको पता है। ये वाला जो मासिक चक्र होता है इसमें फॉलिकल का निर्माण होता है with the help of estrogen, और जो एल एस एच और एफ एस एच है वो क्या करती है, फॉलिकल को स्टिमुलेट करती है। और ल्यूटिलाइजिंग हार्मोन, ये कार्पस ल्यूटियम है जो कि ओव्यूलेशन के टाइम पे काम आता है, ओव्यूल को बाहर की तरफ रिलीज करता है। ये तो बात पता है ना तुमको। यहां पर ये एल एस एच एफ एस एच की जानी दुश्मन है प्रोलैक्टिन। क्या है ये, इसकी जानी दुश्मन है। यदि प्रोलैक्टिन होगा तो L S H F S H क्या हो जाएंगे, कॉन्सेंट्रेशन वाइज डिक्रीज हो जाएंगे, और ये डिक्रीज हो जाएंगे तो डेफिनेटली जब ओव्यूलेशन से ओव्यूल ही नहीं आएंगे तो फ्यूजन तो बनता ही नहीं है। तो ये एक क्या है, प्राकृतिक मेथड है जिसकी वजह से हम क्या कर सकते हैं, अनावांछित या फिर नेचुरल तरीके से अनावश्यक गर्भधारण से बच सकते हैं। लेकिन हम और मेथड्स पे क्यों गए? देखो बच्चों, हम बात करें एसटीआई या आरटीआई। अब ये क्या टर्म्स है? एसटीआई का मतलब होता है सेक्सुअल ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन, लिख देती हूं सेक्सुअल ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन। और आरटीआई का मतलब होता है रिप्रोडक्टिव, रिप्रोडक्टिव ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन। अब ये इन्फेक्शन होते कैसे हैं बेसिकली? ये इन्फेक्शन होते हैं जब और ये वजाइना, ये हो गया पेनिस और ये हो गया वजाइना। अब यहाँ पर से भी स्पर्म होता है तो लिक्विड होता है और वजाइना में भी अपना एक म्यूकस होता है। जब ये अटैच होते हैं बच्चों तो एसटीआई और आरटीआई के चांसेस बढ़ जाते हैं। अब तुम देखोगे कि प्राकृतिक मेथड में तो कहीं पर भी हमने ये नहीं बोला कि कुछ हम एक्स्ट्रा यूज कर रहे हैं जिसकी वजह से जो वेजाइनल फ्लूइड है और जो स्पर्म फ्लूइड है वो कॉन्टैक्ट में नहीं आ रहे हैं, ऐसा तो नहीं हो रहा है। तो यानी कि नेचुरल मेथड से अनावश्यक गर्भधारण से तो बचा जा सकता है, लेकिन एसटीआई और आरटीआई को नहीं रोका जा सकता, इसलिए ये ज्यादा कारगर नहीं है, राइट। तो आ जाओ अपन बात कर लें अपनी बुक में क्या लिखा हुआ है। आवधिक संयम, रिदम मेथड, बाह्य स्खलन, कॉइटस इंटरप्टस, स्तनपान अनात्रव, लैक्टेशनल एमेनोरिया। आवधिक संयम में जिसमें एक दंपत्ति माहवारी चक्र के 10वें से 17वें दिन के बीच की अवधि में मैथुन से बचते हैं। अभी मैंने बोला इंटरकोर्स नहीं करें, जिससे कि अंडोत्सर्जन ओव्यूलेशन पीरियड अपेक्षित अवधि मानते हैं, है ना, 14 डेज पर होता है। इस अवधि के दौरान निषेचन व उर्वर गर्भधारण के अवसर बहुत अधिक होने के कारण इसे निषेच्य अवधि कहते हैं, जो कि मैंने आपको बताई। इस तरह से इस दौरान मैथुन न करने पर गर्भाधान से बचा जा सकता है। बाह्य स्खलन सेकेंड मेथड या अंतरित मैथुन एक अन्य विधि है जिसमें पुरुष साथी संभोग के दौरान वीर्य स्खलन ठीक पहले स्त्री की योनि से अपना लिंग बाहर निकालकर वीर्य सेचन कहाँ करते हैं, आउटसाइड ऑफ द वजाइना करते हैं। इससे भी हम बच सकते हैं। स्तनपान अनात्रव इस तथ्य पर निर्भर करती है कि प्रसव के बाद स्त्री द्वारा शिशु को भरपूर स्तनपान कराने के दौरान अंडोत्सर्ग व आर्तव चक्र शुरू नहीं होता है। ठीक है, क्यों? क्योंकि लाइनिंग नहीं बनती, एंडोमेट्रियम नहीं बनता। इसलिए जितने दिनों तक माता शिशु को पूर्णतः स्तनपान कराना जारी रखती हैं, इस दौरान शिशु को माँ का दूध के अलावा ऊपर से पानी या कुछ भी खाने पीने का नहीं देना चाहिए। यही तो हम कहते हैं 6 मंथ ड्यूरेशन। तो यह अवधि कब तक हुई? 4 से 6 माह तक की हुई। फिर हम कह रहे हैं गर्भधारण के अवसर लगभग क्या हो जाते हैं? शून्य हो जाते हैं। इस विधि प्रसव के ज-, के बाद ज्यादा से ज्यादा 6 माह तक की अवधि तक ही कारगर मानी जाती है। डन। चूंकि उपयुक्त विधियों में किसी दवा या साध का उपयोग नहीं होता है, ठीक है, इसके दुष्प्रभाव लगभग शून्य के बराबर होते हैं। भाई अपन बाहर से कुछ भी नहीं ले रहे ना, कुछ भी केमिकल का यूज नहीं ले रहे, कोई भी बैरियर नहीं यूज ले रहे हैं, तो नुकसान तो नहीं होगा। प्राकृतिक विधियों के असफल रहने की दर काफी अधिक है, लेकिन ये जो एक मेथड्स हैं बच्चों, ये ज्यादा कारगर साबित नहीं भी होते हैं। यदि हम, क्यों? क्योंकि मान लीजिए कि जो मेल है पहले जब इंटरकोर्स किया था उस उस समय उसने वीर्य सेचन योनि के अंदर किया, तो वहां पर चांसेस बन जाते हैं, चाहे दूसरी बार में ना करें तो चांसेस तो बढ़ गए, ठीक है। फीमेल लैक्टेशनल एमेनोरिया के ड्यूरेशन में क्या कराती है, अपना फीड करा रही है, लेकिन ज़रूरी तो नहीं है कि प्रोलैक्टिन सच में बहुत ज़्यादा और वो एलएसएच और एफएसएच पे इफेक्ट करे और हम क्या करें कि वहाँ पर आर्तव चक्र नहीं आ रहा हो, ऐसा भी नहीं हो सकता, ठीक है। तो इस तरीके से हम क्या देख सकते हैं, जो नेचुरल मेथड्स हैं, हालांकि उससे कोई इन्फेक्शन नहीं हो रहा है, उससे कोई हमें हानि नहीं हो रही है, लेकिन हम ये भी नहीं बोल सकते कि बहुत अच्छे कारगर साबित होते हैं। तो इस तरीके से आज हमने देखा कि जनसंख्या स्थायीकरण क्या होता है और जनसंख्या नियंत्रण हम कैसे कर सकते हैं, जिसमें हमने पहली विधि पढ़ी प्राकृतिक विधि, और प्राकृतिक विधि के अंदर भी हमने पढ़ा तीन विधियों के बारे में। तो आशा करती हूँ कि ये जो टॉपिक है आपको अच्छे से समझ में आएगा। फिर मिलेंगे अपन एक नए टॉपिक के साथ, जब तक धन्यवाद।